Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे asimriaz और Karanveer Mehra के बीच हुई हीटेड एक्सचेंज के बारे में। So let's start. asimriaz और Karanveer Mehra दोनों ने भी इस साल खतरों के खिलाड़ी में पार्टिसिपेट किया था और उनके बीच शो के स्टार्टिंग से ही प्रॉब्लम्स चल रही थी। आसिम को शो से स्टार्टिंग में ही निकाल दिया गया था उनके डिसरिस्पेक्टफुल बिहेवियर के वजह से। आसिम की सभी कंटेस्टेंट से फाइट हुई थी फॉर मल्टीपल रीजन। इन्हीं फाइट के चक्कर में आसिम ने शो के होस्ट रोहित शेट्टी से भी बदतमीजी की थी, जिसके बाद उन्हें शो से निकाल दिया गया था। शो से बाहर आने के बाद आसिम ने इन कंटेस्टेंट्स को काफी कुछ कहा और अपने बारे में बहुत सारी ऐसी बातें बोली जिसको सुनकर फैंस को लगा कि Asim is full of himself now. काफी फैंस को इनका ये बिहेवियर बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। आसिम ने फाइट के बीच ये तक बोल दिया कि उनके पास बहुत पैसे हैं और वो सबको खरीद सकते हैं। After all this fights Karanveer Mehra Khatron Ke Khiladi के विनर बने और इसके बाद उनके कई इंटरव्यूज हुए और उन इंटरव्यूज में उनको आसिम के बारे में भी क्वेश्चंस पूछे गए। Karanveer Mehra ने इंटरव्यू में कहा कि आसिम को मेडिकल हेल्प की जरूरत है, वो अपनी दुनिया में ही जी रहा है, उसको एक रियलिटी चेक की जरूरत है। करणवीर ने यह भी बोला कि आसिम ने जो बदतमीजी रोहित शेट्टी के साथ की वो बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं थी। फैंस हमेशा आसिम का साथ नहीं देंगे, अगर उसका बिहेवियर ठीक होता तो शायद वो ये शो भी जीत जाता। ये सब इंटरव्यूज देखने के बाद आसिम ने भी एक ट्वीट किया और उसमें लिखा कि this dash head had to defame me to show that the loser finally did something in his life at the age of 40। Asim ने इस ट्वीट में किसी का नेम मेंशन नहीं किया था, बट लोगों को समझ आ गया था कि ये ट्वीट किसके लिए था। इस ट्वीट के रिस्पॉन्स में बिना नेम लिखे Karanveer Mehra ने भी एक ट्वीट किया और लिखा कि बहुत ज्यादा स्टेरॉइड आपके दिमाग में घुस गया है, सब सत्यानाश की उम्मीद है, मुझे नहीं लगता कि आपको ये सब सिखाया गया था। आसिम के बिहेवियर से इस टाइम पर लगता है कि he has some serious issues, he is so full of himself, fighting with co contestants is okay but misbehaving with the host is not acceptable, saying things like I have so much money, मैं 6 महीने में 4 गाड़ी बदलता हूँ, शो को टीआरपी मेरे आने से मिली है, is just so cheap. Fans को भी आसिम का ये बिहेवियर बिल्कुल भी पसंद नहीं आया और कई फैंस ने ये तक बोल डाला कि शायद आसिम के इसी बिहेवियर के वजह से हिमांशी खुराना ने उनसे ब्रेकअप किया। आसिम और हिमांशी बिग बॉस में मिले थे और वहां आसिम ने हिमांशी को प्रपोज किया था एंड हिमांशी ने आसिम के साथ रिलेशनशिप में जाने के लिए अपनी एंगेजमेंट तक तोड़ दी थी, बट फिर 3 साल रिलेशनशिप में रहने के बाद इनका ब्रेकअप हो गया अचानक। जब आसिम बिग बॉस में थे फैंस ने उन्हें बहुत पसंद किया था। He was the first runner up. यहीं से आसिम को बहुत फेम मिली थी, बट ये फेम की वजह से शायद ही स्टार्टेड थिंकिंग कि he is superior to everyone. Asim का बिहेवियर अचानक से ही काफी एरोगेंट हो गया, जो अब उनके फैंस को पसंद नहीं आ रहा। That's all for today. Do let me know your views in the comment section.